राधे राधे। तमसो मा ज्योतिर्गमय। दीपावली महोत्सव आप सभी के लिए शुभ हो, मंगलमय हो, हमारे परिवारों के लिए मंगलमय हो। दीपावली पर हम लक्ष्मी गणेश जी का पूजन करते हैं और लक्ष्मी गणेश जी का पूजन करके हम अपने जीवन में प्रसन्नता चाहते हैं। तो पूजन हम लोग करते हैं घर में भी, और जो बिजनेसमैन है वो अपने वर्क प्लेस में भी पूजन करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि वर्क प्लेस में मोस्टली हम लोग जिस राशि में पूजन करते हैं उस राशि का भी ध्यान रखें, उस मुहूर्त का भी ध्यान रखें। कहते हैं पूजन करने के बाद माँ लक्ष्मी अवश्य कृपा करती हैं, गणेश जी अवश्य कृपा करते हैं, परंतु अगर शुभ मुहूर्त में ये पूजन हम लोग कर लें तो निश्चित तौर पर वो लाभदायक होता है। तो आप सभी ध्यान दें, बिजनेस प्लेस पे जहां आप अपना बिजनेस चलाते हैं, अपनी दुकान है आपकी या कहीं आप काम करते हैं, उस जगह पर अगर आपको पूजन करना है तो वो है सुबह नौ बज के उनचास मिनट से ग्यारह बज के तिरपन मिनट तक करना चाहिए, क्योंकि वो धनु राशि आती है और धनु राशि के स्वामी गुरु हैं, और गुरु अगर हमारे साथ हैं, अगर गुरु की कृपा हमारे ऊपर हो जाए तो निश्चित तौर पर हमारा बिजनेस, हमारा व्यापार आगे बढ़ता ही है। तो आप सभी को अपने व्यापार का बढ़ावे के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए पूजन का समय याद रखना चाहिए। नौ बज के उनचास मिनट से ग्यारह बज के तिरपन मिनट तक अगर आप ये पूजन करेंगे तो निश्चित इसमें शाम का भी समय आ जाता है कि छः बज के दस मिनट से लेके सात बज के पंद्रह मिनट तक भी आप पूजन कर सकते हैं, और फिर आप आठ बज के सात मिनट से लेकर दस बज के इक्कीस मिनट तक भी पूजन कर सकते हैं। याद रखें, पूजन का समय महत्वपूर्ण होता है। इसमें चौगड़िया इत्यादि लगे होते हैं, कौन से समय कौन सी राशि का वहाँ पर उप, उपस्थित होना है, इन सब चीज़ों का ध्यान रखकर जब आप पूजन करते हैं। कई लोग होते हैं जो जब समय मिला झट पूजन शुरू कर दिया तो फल तो मिलता है, लेकिन वो उतना श्रेष्ठ नहीं मिलता जितना मिलना चाहिए। तो आप सबसे मेरा आग्रह है कि गणेश जी और लक्ष्मी जी का पूजन इस शुभ मुहूर्त में अगर आप करेंगे तो आपका बिजनेस भी आगे बढ़ेगा, आपके परिवार में भी लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। ध्यान रखें, खुद भी पूजन करें, अपने बच्चों से पूजन कराएं और लक्ष्मी नारायण का पूजन करके अपने जीवन को सफल बनाएं, उनको नमन करें, सबके लिए मंगल कामना करें। आप सबके लिए भी हम मंगल कामना करते हैं। दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। प्रकाश पर्व की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान श्री राम के अयोध्या आगमन पर जो प्रकाश पर्व मनाया गया, उत्सव मनाया गया, उसकी भी आप सबको बहुत बहुत शुभकामना। जैसे अयोध्या प्रकाशित हुई, वैसे हमारा और आपका भी जीवन प्रकाशित हो। राधे राधे।